अचकार में जितेंदर जेन और आप देख रहे हैं खबर समय जगत आई नजर डालते हैं आज की कुछ ताजातरीन खबरों पर सडक सुईक्रित हुई थी नगरपाली का इसकार को करने में पीछे क्यों हट रही है बाड़वासियों का कहना है कि जब तक पूर्ण काम नहीं होगा तब तक अंशन जारी रहेगा सबाल ये है कि अंशन में बैठे सभी बुजरुग बर्ग के हैं और इस समय ठंड का मावल हो यदि कोई हाथसा होता है तो सिवनी नगरपाली का की अधिकारी जिम्मेदार होंगे की ये अप कर देंगे अप कर देंगे अप कर देंगे जब लोग बहुत ज्यादा तरस्तो हो गए तब मजबूरान पचीस दिसमबर से प्रारम किया गया आमरांसन आमरा अंसन करने का मुख्य कारण ठेकेदार का पैमेंट इन्होंने नहीं किये पैमेंट से मेरे को कोई लेना देना नहीं मेरे को सिर्फ काम चाहिए काम चाहिए बार बार हम गिर गड़ाते रहें मेरे बार यहां के बाड़ के लोग कानी बाड़ के लोग गिर गड़ाते रह और जब तक यहां पे मुरम जो मात्रा में डलनी चाहिए और वो प्रेस नहीं होगी और मेरे को सीमो लेकर नहीं देगा कि अमोक तारीक तक रोड बन जाएगी तब तक मैं किसी भी कीमत में नहीं उठूँगा बस मेरा यही कहना है कि अतिस ही रोड बन जाए यहां की माताएं भारत माता की हमारी माया है तो अंसन का का कारण क्या है अंसन का कारण यह सार की चार महने से खोट के गए हैं तो पंदरा दिन में यह नाला कंपलीट हुआ है और उसके बाद एक मेने से काम बंद है, बहुत परिसानी हो रही आने जाने में, पानी हमको यहां से लाने में, दो मोते हो गई हमको घुमा के उधर से ले जाना पड़ा, बहुत समस्या है, उसकी कारण यह है अंसन के कि बहुत मजबूरी है, इसलिए हमने यह अंसन का प्रोग्राम करें ही, बाकी ऐसा कोई वो नहीं थी, अधिकारी से क्या चाहते हैं हम, कि यह काम हो जाए, तो हम उड़ जाएं, अधिकारी ने क्या बोला था, अधिकारी उने बोले थे कि एक महने में हम कंप्लीट करके देंगे, तो आज चार महने हो गए सर, अबर समय जगत के लिए सिवनी से व्यूरो नरेन सोनी की रिपोर्ट,